आप सभी छात्रों का स्वागत है Subhash study centre YouTube channel पर। और आज का यह वीडियो कक्षा 10 के छात्रों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो के द्वारा हम आपको बताएंगे प्री बोर्ड परीक्षा 2022 का हिंदी विषय का मॉडल पेपर और आपकी जो प्री बोर्ड परीक्षा है जनवरी माह में होने वाली है, इसलिए आपको अभी से बेहतर तैयारी कर लेनी है। और मैंने प्री बोर्ड परीक्षा का मॉडल पेपर फर्स्ट जो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस मॉडल पेपर के जितने भी प्रश्न हैं मैंने सभी प्रश्नों का उत्तर लिखने का तरीका बता दिया है कि किस तरीके से आप इस मॉडल पेपर के प्रश्नों के उत्तर प्री बोर्ड परीक्षा अथवा यदि बोर्ड परीक्षा में आ जाएंगे तो आपको किस तरीके से लिखना है। और यह मॉडल पेपर है, इसी तरह के आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे प्री बोर्ड परीक्षा और बोर्ड परीक्षा में। तो चलिए मैं आपके लिए लेकर के आया हूं दूसरा प्री बोर्ड परीक्षा का मॉडल पेपर, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपकी प्री बोर्ड और बोर्ड परीक्षा के लिए। तो आपको तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय मिलेगा और पेपर का पूर्णांक कितना होगा, सत्तर अंकों का पूर्णांक होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या एक का के अंतर्गत कुछ इस तरीके से प्रश्न पूछे जाएंगे। निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं और चार विकल्पों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखना है। एक नंबर का प्रश्न पूछा गया है। और यहाँ पर एक खा के अंतर्गत प्रश्न आया हुआ है, निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक के लेखक का नाम लिखिए। तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, आपको किसी एक रचना के लेखक का नाम लिखना है। प्रश्न संख्या एक गा के अंतर्गत पूछा गया है, चिंतामणि के लेखक कौन है। यह प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए भी। और यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं और आपको सही जवाब लिखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक घा के अंतर्गत निर्मला के लेखक का क्या नाम है, चार विकल्प दिए गए हैं और आपको सही विकल्प का चुनाव करके लिख देना है। एक नंबर का यह प्रश्न पूछा गया है। अगला प्रश्न है एक अंगाका की कलम के सिपाही के लेखक कौन है। यह प्रश्न भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर आप देख सकते हैं चार विकल्प दिए होंगे इसी तरह से और आपको सही विकल्प का चुनाव करना है। तो कुछ इस तरीके से यानी प्रश्न संख्या एक के अंतर्गत सभी प्रश्न कितने होंगे, पांच होंगे और पांचों प्रश्न क्या होंगे, बहुविकल्पी होंगे। पांचों प्रश्न यहाँ आप देख सकते हैं बहुविकल्पी रूप में पूछे गए हैं। थोड़ा सा पैटर्न बदला है आपकी प्री बोर्ड और बोर्ड परीक्षा के पेपर का। और यहाँ से पेपर सेम उसी तरीके से है। प्रश्न संख्या दो में कुछ इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है, रीतिकाल की दो प्रमुख प्रवृत्तियां लिखिए।
दो नंबर का प्रश्न आया हुआ है। और मैं आपको जानकारी दे दूं कि किसी भी काल, चाहे रीत काल हो, छायावादी युग हो, प्रगतिवादी युग हो, प्रयोगवादी युग हो या भक्त काल हो या आदि काल हो, इन कालों में से किसी न किसी काल की प्रमुख प्रवृत्तियां या विशेषताएं जरूर पूछी जाएंगी और सिर्फ दो ही प्रवृत्तियां या विशेषताएं पूछी जाएंगी, इसलिए आपको याद कर लेना है। दो खा के अंतर्गत प्रश्न आया हुआ है, छायावाद की दो प्रमुख प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए। यह प्रश्न भी दो नंबर का पूछा गया है। और दो गा के अंतर्गत प्रश्न है, किन्हीं दो प्रगतिवादी कवियों के नाम लिखिए। एक नंबर का प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है। तो प्रश्न संख्या दो के अंतर्गत कुछ इस तरीके से प्रश्न आएंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर आपको तीन का और तीन खा दो गद्यांश देखने को मिलेंगे और आपको किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है, जिसके लिए आपको कुल छह नंबर यहाँ से मिल जाएंगे। यानी गद्यांश के नीचे जो प्रश्न दिए गए हैं यहाँ पर प्रत्येक प्रश्न दो अंकों का है, इसलिए यहाँ पर आपको कितने नंबर मिलेंगे, छह नंबर मिल जाएंगे। और इसके पहले का जो मॉडल पेपर है प्री बोर्ड परीक्षा का, उसको मैंने संपूर्ण हल करवा दिया है, आपको चैनल की प्लेलिस्ट में वीडियो देखने को मिल जाएंगे। और आप कमेंट करेंगे तो मैं जल्द से जल्द इस मॉडल पेपर को भी संपूर्ण हल करके बताऊंगा कि आपको किस तरीके से बोर्ड परीक्षा में कॉपी लिखनी है। प्रश्न संख्या चार जो कि इस तरीके से पूछा जाएगा, निम्नलिखित पद्यांशों में से किसी एक की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए तथा उसका काव्य सौंदर्य लिखिए। यहाँ आप देख सकते हैं चार का और चार खा दो पद्यांश दिए गए हैं और आपको किसी एक की संदर्भ सहित व्याख्या करना है और काव्यगत सौंदर्य लिखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं चार का में दिया गया है निर्गुण कौन देश को वासी, और चार खा में दिया गया है विषुवत रेखा का वासी जो जीता है नित हाफ हाफ कर। आपको किसी एक का संदर्भ व्याख्या और काव्यगत सौंदर्य लिखना है, जिसके लिए छह नंबर निर्धारित हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पांच का का प्रश्न कुछ इस तरीके से पूछा जाएगा, निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय एवं एक रचना लिखिए। और यह प्रश्न जो पूछा जाएगा तीन नंबर का होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी तरीके से तीन विकल्प दिए होंगे, यानी तीन लेखकों का नाम लिखा होगा। आपको किसी एक का जीवन परिचय लिखना है और संबंधित लेखक की एक रचना का नाम लिखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन विकल्प दिए गए हैं। और प्रश्न संख्या पांच खा में भी निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय एवं एक रचना लिखिए। यहाँ पर यह प्रश्न पूछा गया है तीन नंबर का।
और आप देख सकते हैं यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। कितने विकल्प दिए गए हैं? चार विकल्प दिए गए हैं। वैसे तो तीन विकल्प ही दिए जाएंगे, लेकिन यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं इस मॉडल पेपर में। तो आपको यहाँ से भी एक जीवन परिचय को लिखना है और संबंधित कवि की रचना का नाम लिखना है, जिसके लिए तीन नंबर निर्धारित हैं। प्रश्न संख्या छह जो कि इस प्रकार से है, निम्नलिखित का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। यहाँ पर संस्कृत का एक गद्यांश दिया गया है और इसी तरीके से संस्कृत का महत्वपूर्ण गद्यांश आपसे पूछा जाएगा और यह गद्यांश भी आपकी प्री बोर्ड और बोर्ड परीक्षा के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक पद्यांश दिया गया है, अथवा में मानम हित्वा प्रियो भवति, क्रोधम हित्वा न शोचति, कामम हित्वार्थवान भवति, लोभम हित्वा सुखी भवेत। तो चाहे तो आप इस गद्यांश का हिंदी में अनुवाद करें और संदर्भ लिखें, चाहे तो आप इस पद्यांश का संदर्भ और हिंदी में अनुवाद लिखें। तो आपको जो है दोनों में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करने पर कितने नंबर मिलेंगे? चार नंबर मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या सात का के अंतर्गत पूछा गया है, अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया गया कोई एक ऐसा श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। तो यह प्रश्न दो नंबर का पूछा गया है और आपको वही श्लोक लिखना है जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, यानी जो प्रश्न संख्या छह का जो अथवा है यहाँ पर, यहाँ पर जो श्लोक ना आया हो उसी को लिख देना है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर यह श्लोक पूछा गया है तो आपको इस प्रश्न के उत्तर में यानी सात का प्रश्न के उत्तर में इस श्लोक को नहीं लिखना है। आप यहाँ पर दूसरा श्लोक लिख सकते हैं इस प्रश्न के उत्तर में, जैसे कि सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चिद दुख भाग भवेत। तो आपको दो श्लोक, कितने श्लोक? आपको दो श्लोक बिल्कुल याद कर लेने हैं और आपको दो नंबर यहां से पक्के मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या सात खा जो कि इस प्रकार से पूछा जाएगा, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। यहाँ पर चार प्रश्न पूछे गए हैं संस्कृत के, आपको किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में देना है और दो नंबर आपको पक्के कर लेना है। यहाँ पर प्रश्न संख्या आठ का के अंतर्गत कुछ इस तरीके से प्रश्न आएगा, हास्य अथवा करुण रस की परिभाषा उदाहरण सहित दीजिए। तो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में हास्य रस और करुण रस दोनों रसों की परिभाषा उदाहरण सहित से संबंधित वीडियो देखने को मिल जाएगा। बिल्कुल आसान तरीके से मैंने बताया है, आप देख सकते हैं। और यह जो है प्रश्न है दो नंबर का पूछा जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ खा प्रश्न पूछा जाएगा इस तरीके का, उपमा अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार की परिभाषा लिखिए तथा उसका एक उदाहरण दीजिए। तो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में उपमा अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार और रूपक अलंकार तीनों अलंकारों की परिभाषा उदाहरण सहित संबंधित वीडियो देखने को मिल जाएगा। आप देखकर लाभ उठा सकते हैं। दो नंबर आपके यहाँ से भी पक्के हो जाएंगे। अगला प्रश्न है आठ गा के अंतर्गत रोला छंद की परिभाषा लिखिए एवं उसका एक उदाहरण दीजिए। तो यह प्रश्न दो नंबर का पूछा गया है। तो आपको क्या करना है, रोला छंद की परिभाषा लिखना है और उसका उदाहरण लिखना है। प्रश्न संख्या नौ का इस प्रकार से पूछा जाएगा, निम्नलिखित उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाइए। यहाँ पर छह विकल्प दिए गए हैं, आपको किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाना है, जिसके लिए तीन नंबर आपको मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या नौ खा जो कि इस प्रकार से आएगा, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रत्ययों का प्रयोग करके एक एक शब्द बनाइए। यहाँ पर आप देख सकते हैं छह ऑप्शन दिए गए हैं, आपको किन्हीं दो का प्रयोग करके एक एक शब्द बनाना है और दो नंबर हासिल कर लेना है। प्रश्न संख्या नौ का के अंतर्गत इस तरीके से प्रश्न पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो में समास विग्रह कीजिए तथा समास का नाम लिखिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं चार विकल्प दिए गए हैं, पाप पुण्य, त्रिवेणी, नवग्रह, सुख दुख। आपको किन्हीं दो में समास विग्रह करना है, यानी किन्हीं दो का समास विग्रह करना है और समास का नाम भी लिखना है, जिसके लिए दो नंबर आपको मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या नौ घा के अंतर्गत निम्नलिखित में से किन्हीं दो के तत्सम रूप लिखिए। यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, आपको किन्हीं दो के तत्सम रूप लिखना है और दो नंबर आपको यहाँ से भी मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या नौ अंगा के अंतर्गत निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। यहाँ आप देख सकते हैं चार विकल्प दिए गए हैं और आपको किन्हीं दो के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखना है और दो नंबर पक्के कर लेना है। अगला प्रश्न है दस का के अंतर्गत निम्नलिखित में से किन्हीं दो में संधि कीजिए तथा संधि का नाम भी लिखिए। यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, आपको किन्हीं दो में संधि करना है और संधि का नाम भी लिखना है। दो नंबर का यह भी प्रश्न पूछा जाएगा। प्रश्न संख्या दस खा के अंतर्गत निम्नलिखित शब्दों के रूप तृतीया विभक्ति बहुवचन में लिखिए। तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं आप फल अथवा नदी, मत अथवा मधु, तो आपको यहाँ से भी दो नंबर मिल जाएंगे। यानी यह प्रश्न कितने नंबर का पूछा जाएगा, दो नंबर का पूछा जाएगा। प्रश्न संख्या दस जो कि इस प्रकार से है, निम्नलिखित में से किसी एक की धातु लकार पुरुष तथा वचन का उल्लेख कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन विकल्प दिए गए हैं, आपको किसी एक की धातु लिखना है, लकार, पुरुष तथा वचन का उल्लेख करना है। दो नंबर का यह भी प्रश्न पूछा जाएगा। प्रश्न संख्या दस घा के अंतर्गत पूछा गया है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं पांच वाक्य दिए गए हैं, आपको किन्हीं दो का संस्कृत में अनुवाद करना है, जिसके लिए आपको दो नंबर मिलेंगे। प्रश्न संख्या ग्यारह जो कि इस प्रकार से पूछा जाएगा, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। यहाँ आप देख सकते हैं पांच विकल्प दिए गए हैं, यानी पांच निबंधों के नाम दिए गए हैं, आपको किसी एक विषय पर निबंध लिखना है और यह प्रश्न छह नंबर का पूछा जाएगा। प्रश्न संख्या बारह जो कि इस प्रकार से है, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर लिखिए। आप ध्यान दीजिएगा कि जो खंड काव्य आपके जिले के लिए निर्धारित है उसी खंड काव्य के आधार पर आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कर्ण खंड काव्य का सारांश लिखिए, कर्ण खंड काव्य के आधार पर कर्ण का चरित्र चित्रण कीजिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जय सुभाष खंड काव्य, जय सुभाष खंड काव्य के प्रमुख पात्र की चारित्रिक विशेषताएं लिखिए। इसी तरीके से आप देख सकते हैं प्रत्येक खंड काव्य से दो दो प्रश्न पूछे गए हैं, प्रत्येक खंड काव्य से दो दो प्रश्न पूछे गए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं जो भी जिले में आपके निर्धारित खंड काव्य हो आप उसी खंड काव्य के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिएगा। और दो दो प्रश्न पूछे गए हैं प्रत्येक खंड काव्य से और आपको एक ही प्रश्न का उत्तर देना है। मान लीजिए आपके जिले में कर्ण खंड काव्य निर्धारित है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कर्ण खंड काव्य से दो प्रश्न आए हैं। कर्ण खंड काव्य का सारांश लिखिए, कर्ण खंड काव्य के आधार पर कर्ण का चरित्र चित्रण कीजिए। आपको एक प्रश्न का उत्तर देना है और तीन नंबर पक्के कर लेना है। तो जल्द से जल्द मैं इस पेपर का फुल सॉल्यूशन दूंगा कि किस तरीके से आपको इन प्रश्नों का उत्तर अपनी प्री बोर्ड और बोर्ड परीक्षा की कॉपी पर लिखना है। आप कमेंट कीजिएगा और इस वीडियो को आप अपने मित्रों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। अब आप अपनी पढ़ाई को बेहतर ढंग से करते रहिए, क्योंकि अब आपकी जो परीक्षा है प्री बोर्ड परीक्षा जनवरी माह के लिए निर्धारित कर दी गई है यूपी बोर्ड के द्वारा, इसलिए अब आपको जरा भी ढिलाई नहीं बरतना है। मेहनत के साथ अपनी पढ़ाई को स्टार्ट कर देना है। चैनल पर यदि नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी जरूर दबाइएगा। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए, हमेशा खुशियां बांटते रहिए। जय हिंद।